Hi everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha Beauty care. आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही AFFORDABLE facial kit का रिव्यू, जो कि आप बहुत ही कम बजट में घर बैठे ही बहुत अच्छा facial कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। इस वीडियो में मैं शेयर करने जा रही हूँ nature essence whitening pearl facial kit का रिव्यू। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि आपने ये facial कैसे करना है और कैसे ये glow देता है आपके फेस पर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी इनर पैकेजिंग कुछ इस तरह से है और आउटर पैकेजिंग कुछ इस तरह से है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से इसमें आपको टोटल फोर स्टेप्स मिल जाएंगे और इसमें आपको डी टेन थेरेपी मास्क भी दिया गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है और इतने AFFORDABLE प्राइस पर आपको इतना अच्छा facial मिल जाता है। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि इस facial को कैसे करना है आपने। मैंने इससे पहले भी नेचर एसेंस की facial का रिव्यू शेयर किया हुआ है, gold facial का रिव्यू शेयर किया हुआ है, तो प्लीज़ आप उसको भी एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। तो अभी काफ़ी दिन हो गए थे मैंने कोई भी facial नहीं किया था, स्किन आपको डल दिख रही होगी, बिल्कुल भी glow नहीं नज़र आ रहा होगा स्किन में। तो अभी आप देख सकते हो ये यहाँ पर मैं सबसे पहला स्टेप कर रही हूँ, डी टेन थेरेपी मास्क है। इस तरीके से इसकी पैकेजिंग है, ये देखिए, और मैं इसे ओपन कर लूँगी इस तरीके से। और फेस पर कोई भी मेकअप वगैरह नहीं लगाना चाहिए, अच्छे से फेस को वॉश कर लीजिए। इसके बाद मैं यहाँ पर इस डी टेन मास्क को लगा लूँगी इस तरीके से। बस पंद्रह मिनट तक आपने इसे लगा कर रखना है, दस से पंद्रह मिनट काफ़ी होते हैं। वैसे सभी चीज़ें इसके ऊपर मेंशन की गई हैं, अगर आप पहली बार इस facial को कर रही हैं तो एक बार इसके ऊपर जो भी चीज़ें मेंशन की गई उसे अच्छे से रीड कर लेना। तो ये देखिए मेरा जो मास्क है वो सूख चुका। तो आपने इस तरीके से थोड़ा सी पानी ले लीजिए और थोड़े से पानी की हेल्प से आपने इसे मसाज करते हुए इस तरीके से दो से तीन मिनट काफ़ी होते हैं या पाँच मिनट, जितना भी आपके पास टाइम हो टाइम के अकॉर्डिंगली आप मसाज कर सकते हैं। ज़्यादा करेंगे तो और ज़्यादा अच्छी बात है। तो मैंने अच्छे से यहाँ पर पाँच मिनट तक मसाज कर लिया अपने फेस को और अब मैं नॉर्मल पानी की हेल्प से इसे वॉश करके आती हूँ। अब मैं यहाँ पर फर्स्ट स्टेप ले रही हूँ, ये है क्लिनज़र। तो ये है क्लिनज़र, आप देख सकते हो कितनी अच्छी इसमें मतलब आपको ना शिमर पार्टिकल से दिख रहे होंगे, मतलब जैसे सिल्वर पार्टिकल से होते हैं बहुत, जैसे मुझे ऐसा लग रहा था जैसे हाइलाइटर होता है ना, हाइलाइटर में पार्टिकल्स होते हैं, तो मतलब उस तरीके से इसमें काफ़ी अच्छी शाइन है क्लिनज़र में। और मैं थोड़ा सा बस इस तरीके से यहाँ पर ले लूँगी और अच्छे से इसे मसाज कर लूँगी। आप देख सकते हो जैसे हाइलाइटर होता है ना वैसी glow है, ये देखिए, और बहुत ही स्मूथली मतलब लग जाता है। तो यहाँ पर मैं क्लिनज़र की हेल्प से अपने फेस को मसाज कर लूँगी चार से पाँच मिनट तक। तो ये देख सकते हैं आप, ये देखिए कितनी अच्छी glow आई है। इसमें आपको पानी की भी ज़रूरत नहीं होती है ना, क्योंकि लिक्विड ही है, तो बहुत ज़्यादा भी लिक्विड ही नहीं है, बहुत ज़्यादा रनी नहीं है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं है। तो कंसिस्टेंसी भी इसकी ठीक लगी है और फ्रेगरेंस इसकी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है, खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी है। और ये देखिए बस इस तरीके से आपने मसाज कर लेनी है और पानी की हेल्प से बस अपने फेस को वॉश कर लेना है। इसके बाद आपने कोई भी सोप वगैरह या फेस वॉश नहीं लगाना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आराम से आप इसे एक facial में, मतलब एक facial kit में आराम से तीन से चार बार facial कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी glow आती है, जैसे parlour में facial करवाते हैं ना, बिल्कुल वैसी glow देता है ये facial.
इसके बाद मैं यहाँ पर सेकंड स्टेप लूँगी जो कि है स्क्रब। तो अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपने वैसे भी फेशियल महीने में एक या दो बार ही करना होता है और इसके जो स्क्रब के पार्टिकल्स हैं ना, बहुत ज़्यादा मतलब चुभने वाले नहीं हैं, स्किन पर हार्श नहीं रहेंगे। और काफ़ी बार ऐसे स्क्रब होते हैं जो कि चुभने वाले होते हैं, तो ये चुभने वाले स्क्रब बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही नाइसली आप आराम से मतलब स्क्रब कर सकते हैं। ब्लैक एंड वाइट हेड्स को रिमूव करता है स्क्रब और इसलिए स्क्रब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। स्क्रब क्या करता है कि जितनी भी फेस में गंदगी होती है ना, अच्छे से उसे खींच कर क्लीन करता है, स्किन को सॉफ्ट और स्मूथ बनाने में भी हेल्प करता है। तो स्क्रब करना बिल्कुल भी मत मत भूलिएगा। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा था तो मतलब इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दी है वीडियो की। तो इसे भी मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी और आप देख सकते हो सिर्फ दो ही मतलब दो तीन स्टेप में ही कितनी अच्छी ग्लो आ गई है फेस पर। इसके बाद है थर्ड स्टेप, ये है लाइटन क्रीम। जी हाँ, ये देखिए क्रीम की हेल्प से मैं अब मसाज कर लूँगी। मसाज करने से ना आपकी स्किन में ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा होता है और स्किन में ग्लो भी आती है और स्किन को सॉफ्ट और स्मूथ भी बनाती है मसाज। तो अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है, कहीं बाहर जाना है, आपने किसी वेडिंग में जाना है, पार्टी में जाना है, अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है तो आप घर बैठे ही इस facial kit की हेल्प से फेशियल आराम से कर पाएंगे। बहुत ही सिंपल से इजी से स्टेप्स हैं और मिनटों में हो जाता है, आप ये बोल सकते हो, मतलब कम समय में बहुत अच्छी ग्लो देता है ये फेशियल। इसके बाद है फोर्थ स्टेप जो कि लास्ट स्टेप है, ये है फेस पैक। जी हाँ, पॉलिश फेस पैक आप इसे बोल सकते हो। ये है पॉलिश ग्लो पैक। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने लगा लिया है। इस पैक को भी बस आपने 10 से 15 मिनट लगाना है और जब ये थोड़ा ड्राई हो जाए तो उसके बाद आप अपने फेस को वॉश कर लीजिए। दोस्तों मुझे ये वाली फेशियल ना बहुत ज़्यादा पसंद आई है, बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है। मैंने अपना ऑनेस्ट रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो ये देखिए मेरा फेस पैक जो है वो अच्छे से ड्राई हो गया। अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी अच्छी ग्लो दी है इसने। मुझे स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ लग रही है, बहुत अच्छा ग्लो लग रहा है और बार बार मतलब मन हो रहा है कि बस मैं ऐसे टच करती रहूँ अपनी स्किन को। तो आप बताइएगा दोस्तों कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। और दोस्तों आप मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम, एम एक्स टकाटक पर भी। मैं आपसे मिलती हूँ और ज़्यादा हेल्पफुल वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.